RD Sharma solution class 12 chapter 19 exercise है 19.5 Indefinite integrals हम देख रहे हैं। अब हमारे पास है integration of x plus one divided by under root two x plus three d x. ऊपर आपने को टू एक्स प्लस थ्री बनाना है क्योंकि नीचे टू एक्स प्लस थ्री है, तो बनाने का तरीका देखिए। पहले हम क्या करेंगे, मैं ध्यान रखिएगा इंटीग्रेशन और dx कभी-कभी छोड़ देता हूं, ये हमेशा साथ रहेगा, समझाने के लिए बता रहा हूं। अब आपके पास x plus one है, नीचे टू एक्स प्लस थ्री है, तो पहले तो आपको टू एक्स चाहिए, तो टू से डिवाइड कर दीजिए, टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो क्या बनेगा, हाफ यहां रह गया, ये बनेगा two x plus two divided by two x plus three. अभी भी एक चीज की कमी है, यहां पर ऊपर अपने को थ्री नहीं मिला, तो यहां पर प्लस थ्री कर दीजिए, माइनस थ्री कर दीजिए, है ना। तो इससे क्या बना आपका फाइनल, हाफ नीचे रहेगा, ये टू एक्स प्लस थ्री तो हम साथ ले लेते हैं क्योंकि इसकी हमें जरूरत है, ये हमें नीचे दिख रहा है। अब टू माइनस थ्री बना रहा है माइनस वन, ओके, तो ये फाइनल आपका बन गया टू एक्स प्लस थ्री। अब इसको मैं अलग अलग कर देता हूं, कैसे, इस हाफ को हम बाद में डील करेंगे, ध्यान रखिएगा ये हाफ को मैं अपने बैग में रख रहा हूं, बाद में निकालूंगा इसको। तो इसका इंटीग्रेशन अब होगा इंटीग्रेशन ऑफ, ये देखिए टू एक्स प्लस थ्री और ये अंडर रूट में है, ये भी अंडर रूट में, ये भी अंडर रूट में, तो क्या होगा, यहां आगे आपका हाफ बाद में यूज किया जाएगा, तो टू एक्स प्लस थ्री ये वाला टर्म और ये वाला टर्म अलग ले रहा हूं मैं, under root two x plus three और यहां पर है माइनस, तो माइनस कर देते हैं इंटीग्रेशन और one by under root two x plus three, okay. ध्यान रहे डी एक्स हमेशा चलता रहेगा साथ में। अब इसका इंटीग्रेशन आप अच्छी तरीके से जानते हैं, इसको आराम से कर सकते हैं, मैं एक एक करके करता हूं। सबसे पहले मैं इसे लूंगा, तो यह है आपका पहला पहला टर्म, पहला टर्म ये हो गया। तो इसमें क्या करेंगे, टू एक्स प्लस थ्री को अगर हम टी मान लें, टू एक्स प्लस थ्री को हम टी मान लेते हैं, दोनों साइड डिफ्रेंसिएशन कर दें एक्स से, तो टी जो आपका टू एक्स प्लस थ्री था, d t by d x जब इसको करेंगे तो आपका आएगा ये थ्री कट जाएगा, यहाँ पर टू बचेगा, तो dt आ गया आपका टू डी एक्स। इसमें क्या हो जाएगा फिर, इसको अब इस पूरे टर्म को ले रहा हूं, टू एक्स प्लस थ्री हुआ टी, नीचे आ गया under root t, d t की जगह डी एक्स की जगह आप लिखेंगे डी टी बाई टू, क्योंकि टी नीचे आएगा तो डी एक्स की जगह होगा डी टी बाई टू और इंटीग्रेशन अब इसका होगा डी टी के टर्म्स में, तो हाफ बाहर ले लीजिए, ये टी यहां रह गया, ये अंडर रूट टी का मतलब होता है टी की पावर हाफ, और क्योंकि ये ऊपर जा रहा है, ऊपर की तरफ जाएगा, तो ये टी की power minus half, d t यहां चल ही रहा है अपना, तो टी और ये टी की power one, one minus half power जुड़ जाते हैं, वन माइनस हाफ टी की पावर हाफ ही हो गया, और ये dt है इंटीग्रेशन ऑफ हाफ। फाइनल बना ये हाफ इंटीग्रेशन हाफ है ये, और अभी अभी देखिए अभी ये टी की पावर हाफ हुआ है, अभी इसने इसमें इंटीग्रेशन नहीं किया है। इंटीग्रेशन जब हो जाएगा, यानी इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन करने के बाद ये आएगा हाफ, टी की पावर हाफ का इंटीग्रेशन क्या होगा, plus one by one, half plus one. आप जानते हैं x की पावर n का इंटीग्रेशन होता है x की power n plus one by n plus one, तो ये इंटीग्रेशन होगा t to the power half plus one by half plus one, तो ये हो गया t की power three by two by three by two. तो अब एक काम करता हूं, टू बाई थ्री ऊपर जाएगा, ये आपका टू बाई थ्री ऊपर गया, टू टू कट गया, तो यहां पे मिला वन बाई थ्री और t to the power three by two यानी टू एक्स प्लस थ्री ये आपका t था की पावर थ्री बाई टू। ये थोड़ा सा मैं गजमज हो गया लेकिन कोई बात नहीं। टू एक्स प्लस थ्री की पावर टू बाई थ्री आपको ये मिल गया थ्री बाई टू। अब सेकंड वाले टर्म में आते हैं। सेकंड वाला टर्म मैं यहां करता हूं। सेकंड टर्म क्या है, one by under root two x plus three. इसको आप ऊपर ले जाइए क्योंकि अंडर रूट टी का मतलब होता है t to the power half, under root जो भी होगा उसकी पावर हाफ होता है, लेकिन जब ये ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा, टू एक्स प्लस थ्री की पावर हाफ माइनस हाफ। और इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं। इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, टू एक्स प्लस थ्री की power minus half plus one divided by minus half plus one. लेकिन अभी रुकेंगे नहीं, बताता हूं क्या होगा। टू एक्स प्लस थ्री, अब देखिए वन माइनस हाफ हाफ हो गया, नीचे वन माइनस हाफ हाफ हो गया जो ऊपर टू जाएगा, लेकिन इस टू एक्स प्लस थ्री का डिफ्रेंसिएशन भी होगा। टू एक्स प्लस थ्री का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, टू, जो कि नीचे डिवाइड करते हैं हम हमेशा, इसका डिफ्रेंसिएशन करके टू नीचे डिवाइड करते हैं, तो इससे क्या होगा, ये दोनों कैंसिल कैंसिल हो गया। आपका यहां पर फाइनल क्या बना, minus two x plus three की पावर हाफ। ठीक है जी, तो ये इंटीग्रेशन साइन हटा दीजिए क्योंकि इंटीग्रेशन करके लिखा था मैं मैंने तो टू एक्स प्लस थ्री की power three by two minus two x plus three की पावर हाफ। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लगाना पड़ेगा। लेकिन एक चीज इसमें रह गई, ये फाइनल आंसर आ चुका है आपका, एक छोटी सी चीज बच गई, वो थी ये हाफ। मैंने कहा था हाफ को लास्ट में यूज करेंगे क्योंकि बाद में बार बार हाफ लिखते हैं तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन हो जाता। तो इसका मतलब क्या है, हाफ अब लगा दीजिए, हाफ सबसे मल्टीप्लाई हो रहा है तो हाफ इससे ही मल्टीप्लाई होगा, हाफ सी से मल्टीप्लाई होगा, सी ऑलरेडी कांस्टेंट है तो ये एक ही बात रहेगी। तो फाइनल आंसर आपका यहां से लेकर यहां बन गया। ठीक है जी, तो जो मैंने आपको एक एक स्टेप करके बताया है वो सामने आपके है। इस तरीके से आप साफ सुथरा क्लीन करेंगे, मैं समझाने के लिए बताता हूं आपको। अगला क्वेश्चन है integration of x plus two अंदर है, तो कोशिश करेंगे कि किसी तरीके से अंडर रूट वाला जो टर्म है इसको छोटा कर दे तो बड़ा आसान हो जाता है। कैसे, देखिए हम मान के चलते हैं कि भाई हमारा जो ये x plus x plus two है, इस x प्लस टू को आप t मान लीजिए, यानी आपने t को x प्लस टू माना है। अब दोनों साइड को डिफ्रेंशिएट कर दीजिए x के टर्म्स में, dt by dx बराबर इसका डिफ्रेंशिएशन होगा तो क्या होगा, ये तो जीरो हो जाएगा, dx का वन ही हो जाएगा, यानी अपने पास dt बराबर dx हो गया। अब जो आपने माना है उसके हिसाब से इसको परिवर्तित कर दीजिए। कैसे परिवर्तित करेंगे, ये इंटीग्रेशन है, x क्या माना था आपने, x प्लस टू टी था, तो इससे क्या निकलेगा, x प्लस टू अगर t माना है तो x क्या बनेगा, t माइनस टू, तो x की जगह आप लिखेंगे t माइनस टू, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। Under root x plus two को आपने माना था t, तो अंडर रूट टी हो गया। अब यहां था dx, अब आपने देखिए dx क्या निकल के आया, dt, तो यहां पर लिख दीजिए dt। कितना आसान हो गया ये, है ना। अब इनको पावर दे दीजिए, कहने का मतलब यहां पर इंटीग्रेशन चल रहा है, ये t है माइनस टू इसको आप लिख दीजिए t to the power half, क्योंकि रूट का मतलब t की पावर हाफ होता है, और इसको अंदर मल्टीप्लाई करके अलग अलग कर दीजिए। पहले इसको लेंगे तो इंटीग्रेशन ये t की पावर वन है और ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो t to the power half, one plus half होता है थ्री बाई टू, तो आपके पास आया t की power three by two d t minus, अब इसको टू को t, to को t के साथ मल्टीप्लाई करिए t की पावर हाफ से, तो टू मैं बाहर ले लेता हूं, इंटीग्रेशन आसान हो जाएगा और t to the power half आपका अंदर रह जाएगा। देखिए कितना आसान हो गया आप इसको करना। तो अब इंटीग्रेशन क्या होता है, देखिए बार बार मैं आपको बताता हूं, x की पावर n का इंटीग्रेशन सिंपली होता है x की power n plus one by n plus one plus constant of integration. तो ये क्या बनेगा, t to the power three by two plus one divided by three by two plus one. अब हाँ इंटीग्रेशन हो चुका है तो इंटीग्रेशन साइन हटा देंगे, ये टू है, ये होगा t to the power half plus one by half plus one और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लगा देंगे। T to the power three by two, three by two में एक जोड़िए जरा, अरे तीन बटे दो में एक जोड़ेंगे तो क्या बनेगा पांच बटे दो, टी की पावर फाइव बाई टू, तो t to the power five by two हो गया आपका। अब ये नीचे वाला भी फाइव बाई टू बनेगा और one by five by two का मतलब क्या है, टू बाई फाइव, तो ये टू ऊपर जाएगा फाइव नीचे रहेगा, यहां तक ठीक, माइनस टू, ये टी की पावर हाफ यानी टी टू द पावर हो गया, ये हाफ हो गया, वन प्लस हाफ हो गया थ्री बाई टू, नीचे भी थ्री बाई टू आएगा और one by three by two क्या बनेगा, ये टू बाई थ्री बनेगा, इसको यहाँ लिख देते हैं, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन चल रहा है। अब देखिए आपने t क्या माना था x प्लस टू, अब जहां जहां t है वहां x प्लस टू लिख दीजिए, क्योंकि t आपने इंट्रोड्यूस किया था, किसी ने आपको नहीं बताया था, आपने खुद इंट्रोड्यूस किया है, तो इसको हटाना भी आपकी जिम्मेदारी बन जाती है। T है x प्लस टू, तो यहां पर x प्लस टू लिख देते हैं, उसकी पावर फाइव बाई टू, उसके आगे आपको टू बाई फाइव मिल रहा है, माइनस टू टू ज़ा फोर, फोर बाई थ्री हो गया ये, t की जगह हम x प्लस टू रिप्रेजेंट करेंगे और ऊपर power three by two, constant of integration चल रहा है। यहां से लेकर यहां तक यही आपका उत्तर है। तो जो मैंने आपको बताया वो बिल्कुल इस क्लीन तरीके से आपको लिखना है, तभी आपको बढ़िया मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है x माइनस वन और under root x plus four denominator में है। तो देखिए नीचे वाला जो अंडर रूट, देखिए इसमें होता क्या है, इसका ट्रिक ये है कि आप जब भी इस तरीके के क्वेश्चन देखें, ये नीचे वाला अगर आप अंडर रूट के अंदर जो कंटेंट है ना, जो भी हो, अगर ये एक टर्म में आ जाए, जैसे अंडर रूट टी कर दिया, तो आपने देखा पिछले क्वेश्चन में कितनी आसानी हुई थी हमें, वही यहीं पे हम वही ट्रिक लगाएंगे। कैसे? सबसे पहले देखिए आपको वो सब लेट, पुटिंग दिस, ये सब आपको खुद लिखना है, मैं आपको दिखाऊंगा अभी कैसे लिखना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको इसका तकनीक बता दूं ताकि आपको बिल्कुल दिमाग में बैठ जाए, क्योंकि putting difference both sides, now integral, now integral becomes, ये सब तो आप लिख ही लेंगे, मुझे पूरा यकीन है। तो करते क्या है, इस x प्लस फोर को ही उठा के t लिख देते हैं, हम मानते हैं इसी को हमने मान लिया, ठीक। तो x क्या हो गया यहाँ पर t माइनस फोर। अब जब हमने ये माना x बराबर t बराबर x प्लस फोर माना, तो यहाँ पर क्या है dt by D x अगर हम करते हैं तो ये तो जीरो हो जाएगा, dx वन ही हो जाएगा, तो dt बराबर dx आ गया। तो अगर हम dt या dx दोनों, dx की जगह dt रख दें तो हमें कोई नंबर्स का भी ज्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं मिल रहा है। तो अब देखिए इसके हिसाब से इसको तब्दील किया जाए। Integration x minus one, x क्या है, x, x क्या लिया आपने, t माइनस फोर, तो x t माइनस फोर है, साथ में माइनस वन भी है तो माइनस वन कर दीजिए, तो ऊपर आएगा t माइनस फाइव। नीचे आइए, ये under root x plus four, x plus four आपने t माना था तो ये अंडर रूट टी हो गया। dx है यहाँ पर तो dx की जगह dt रिप्लेस कर देते हैं। अब इनको अलग अलग कर लेते हैं, ये सब इंटीग्रेशन चल रहा है, अब इसको अलग अलग कर देते हैं। इंटीग्रेशन करेंगे, ये t by under root t अलग कर दीजिए, ये इंटीग्रे ये सब dt साथ में चल रहा है, five by under root t अलग कर लीजिए। अब t by under root t, t की पावर वन है, ये अंडर रूट टी हो गया आपका t to the power half, ये t की पावर वन चल रहा है, t की पावर हाफ ऊपर गया तो t की पावर माइनस हाफ हो गया, वन माइनस हाफ हो गया हाफ, तो t की पावर हाफ हो गया। बेसिकली आप t की पावर हाफ को इंटीग्रेट करेंगे। यहां पर क्या आया, फाइव को बाहर ले लीजिए, one by under root t जैसे मैंने बताया t की पावर हाफ है, ये जब ऊपर जाएगा तो t की पावर माइनस हाफ बनेगा, तो यहाँ आप t to the power minus half को इंटीग्रेट कर रहे हैं। देखिए क्या बना, t to the power half integration, अब मैं अब इंटीग्रेशन हो चुका है तो t की पावर हाफ होगा t to the power half plus one divided by half plus one minus five, t होगा t to the power minus half plus one divided by minus minus half plus one. अब कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लग जाएगा क्योंकि इंटीग्रेशन हमने हटा दिया है। तो ये क्या बना, t to the power three by two, अभी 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 हम पिछले क्वेश्चन में देखा नीचे थ्री बाई टू है तो ऊपर ऊपर वो टू बाई थ्री बनेगा यहाँ जाके माइनस फाइव, टी की पावर वन माइनस हाफ तो हाफ ही होता है तो टी की पावर हाफ हो गया, ये नीचे भी हाफ बनेगा तो ये ऊपर जाएगा। तो फाइनली क्या बना, two two by three, t आपने एक्स प्लस फोर लिया था तो अब यहाँ रिप्लेस कर दीजिए, x plus four to the power three by two minus five two ten हो गया, ये ये टी की पावर हाफ है यानी एक्स प्लस फोर की पावर हाफ हो गया ये, और प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। यहां से यहां तक आप जो देख रहे हैं ये आपका एक्चुअल सोल्यूशन है। तो ये जो आपको मैंने बताया एक एक करके कि भाई x प्लस फोर को अगर हम किसी तरीके से इजी बना दें तो हमारा काम बड़ा आसान हो जाएगा। ऑलराइट, तो इस तरीके से कर लेंगे आप, ये बड़ा आसान था, बहुत आसानी से आप इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है integration of x plus two under root three x plus five d x. तो मैंने आपको यही बताया कि भाई अंडर रूट वाला जो कंटेंट है इसको हम अगर एक टर्म में ले आए तो बड़ा आसान हो जाएगा। तो उसको मैं यहां करता हूं। देखिए सबसे पहले हम थ्री एक्स प्लस फाइव जो हमें मिला है इसको हम टी मान लें, तो हमें कहीं ना कहीं भाई एक्स तो रखना पड़ेगा, तो पहले यहां से एक्स निकाल लेते हैं, है ना। और पहले तो इसको जो हमने टी बराबर थ्री एक्स प्लस फाइव बना है इसको जरा आप डिफ्रेंशिएट कर दो, d t by d x इधर हो जाएगा, ये कट जाएगा, ये थ्री रहेगा, केवल थ्री बचेगा। तो डी टी बराबर थ्री डी एक्स, तो जहां जहां क्योंकि यहाँ डी एक्स है, डी एक्स रिप्लेस करना पड़ेगा आपको, तो डी एक्स क्या बनेगा यहाँ से डी टी बाय थ्री, तो डी एक्स जहां जहां होगा डी टी बाय थ्री रखेंगे, ये तो हमको यूज करना है। अब क्योंकि यहाँ पर एक्स दिख रहा है तो एक्स भी रिप्लेस करना होगा, तो यहां से देखिए थ्री एक्स प्लस फाइव बराबर टी है, थ्री एक्स हो गया आपका टी माइनस फाइव, एक्स हो गया आपका t minus five by three, तो एक्स भी ले लिया हमने, एक्स रिप्लेस में रिप्लेसमेंट ये हो गया, और dx की जगह रिप्लेसमेंट ये हो गया। तो जो जो हमने किया वो यहाँ रख दें। देखिए ये सब इंटीग्रेशन चल रहा है, ये बार बार आपको लिखना पड़ेगा, लेकिन मैं एक स्टेप में आपको बता दिया ताकि आप इसको यूज कर सकें। अब थ्री एक्स प्लस फाइव, यहाँ तो आप सीधा उठा के आपको बहुत आसान हो जाएगा, अंडर रूट टी रख दीजिए, dx की जगह आप डी टी बाई थ्री रख दीजिए। और मैंने आपसे कहा कि मैं थोड़ा इससे बचता हूँ कांस्टेंट से, तो मैं वन बाई थ्री आगे कर देता हूँ। अब x प्लस टू को लिखना है, तो x प्लस टू का मतलब क्या है, यहाँ पर जोड़ दीजिए t minus five by three plus two, तो क्या बनेगा ये, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, t minus five इसको इससे करिए, three two six divided by three, तो ये आ गया आपका t प्लस, देखिए सिक्स माइनस थ्री मतलब हुआ इसका, ये बना t plus one by three. तो इसकी जगह आपको लिखना है इस जगह पे t plus one by three. तो अगेन ये थ्री को बाहर ले जाता हूं मैं ताकि कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो, वन बाय नाइन हो गया। ये आपका हो गया t प्लस वन और t प्लस वन ही है, ये बिल्कुल सही चल रहा है, और ये है आपका अंडर रूट टी। अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, dt के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे। इस वन बाय नाइन को मैं बाद में लेके आऊंगा, मैं अपने बैग में रख देता हूं। यहां देखिए ये हो गया t into root t plus root t, इसका इंटीग्रेशन होगा, इसका अलग से कर देंगे, इसका अंडर इसका अलग से कर देंगे। अब देखिए t into two root t का मतलब क्या हुआ, t की पावर वन और रूट टी होता है t की पावर हाफ, तो ये हो गया t की पावर थ्री बाई टू। तो आपका इंटीग्रेशन करना है t की पावर थ्री बाई टू का, ये तो आपका अंडर रूट टी सीधा आपका t to the power half होता है, तो इसका इंटीग्रेशन करना है t की पावर हाफ का। सब डी टी डी टी चल रहा है, मैं लिख नहीं रहा हूँ। इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, t की power three by two plus one divided by three by two plus one. इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, t की power half plus one divided by half plus one. t की power three by two plus one हो गया, थ्री बाई टू प्लस यहाँ दिखा देता हूँ आपको। इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए और डिवाइडेड बाई टू कर दीजिए, तो फाइव बाई टू हो गया। तो फाइव बाई टू नीचे बनेगा तो टू बाई फाइव लिख देते हैं इसको, और ये t to the power five by two हो गया, प्लस ये half plus one three by two होता है तो टू बाई थ्री यहाँ बनेगा, यहाँ टी की पावर थ्री बाई टू, और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लगा देना है क्योंकि हम इंटीग्रेशन ऑलरेडी कर चुके हैं, यहाँ भी कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लगेगा। अब टी क्या माना था आपने, ध्यान रखिए थ्री एक्स प्लस फाइव, बस अब आप यहाँ लिख दीजिए थ्री एक्स प्लस फाइव, कितना आसान हो गया है। अच्छा एक चीज इसमें और आप कर सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा इसके और इजी बनाना चाहें तो, वैसे उसकी जरूरत है नहीं, इसको ऐसे भी लिखेंगे तो आप आंसर आपका आ जाएगा, यानी कि ये हुआ वन बाय नाइन है यहाँ पर, ध्यान रखिएगा। तो ये वन बाय नाइन को मल्टीप्लाई कर देता हूँ, देख लेते क्या मिल जाता है। वन बाय नाइन कुछ कट रहा है तो, तो कुछ बन, बन तो नहीं रहा है इसमें। तो एक काम करते हैं, हमको टू तो मिल ही रहा है बाहर, तो ये जो टू है इसको बाहर ले लेते हैं। तो मैं बाहर लिख रहा हूँ टू बाय नाइन और यहाँ पर आपका आएगा वन बाय फाइव। टी आपने लिखा था थ्री एक्स प्लस फाइव, इसकी पावर हो गया फाइव बाय टू, यहाँ पर वन बाय थ्री बचा, टू आप ऑलरेडी बाहर ले चुके थे, ध्यान रहे, है ना। और इस जगह पे आएगा टी की पावर थ्री बाय टू, तो हो गया थ्री एक्स प्लस फाइव की पावर थ्री बाय टू, ये हो गया प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। तो आपको क्या लगता है कि हम क्या उत्तर पे पहुंच चुके हैं, ये क्या इसका उत्तर है?
वैसे तो ये इसका उत्तर है, यही फाइनल है, लेकिन इसको थोड़ा सा और अगर आप और कुछ करना चाहें इसमें थोड़ी सी कलाकारी, तो वो आप कर सकते हैं। वो अभी आपको मैं बताता हूं। वैसे ये आपका फाइनल आंसर आ गया। अगर आप यहां पर आप आंसर लिख देते हैं तो आपने अपना काम कर दिया है, ठीक है, यही इसका आंसर है। अब ये जो सोल्यूशन है वो आपके सामने है। ये जो है यहां से यहां तक तो मैंने आपको बता दिया कि ये आंसर है, लेकिन कुछ थोड़ी सी कलाकारी और कर सकते हैं। जैसे ये थ्री एक्स प्लस फाइव की पावर फाइव बाई टू है या थ्री बाई टू है, तो आप इससे थ्री बाई टू बाहर ले लीजिए, जो भी बचता है उसको सॉल्व कर लीजिए, जो भी बचता है वो नाइन एक्स प्लस ट्वेंटी आएगा और थ्री एक्स प्लस फाइव के बाद जो भी आपने बाहर लिया है थ्री बाई टू वो बाहर निकले। तो यहां पर भी आप रुक सकते हैं, थोड़ा सा और रिजॉल्व करना है तो ये दो तीन स्टेप और है जिसमें आप केवल इन दोनों से इन दोनों से थ्री एक्स प्लस फाइव की पावर थ्री बाई टू बाहर लेंगे और जो बच जाएगा उसको रिजॉल्व कर लेंगे, ठीक है। ये इसका उत्तर हो गया। जो अगला क्वेश्चन है वो उसी तरीके से है जैसे हमने पिछले क्वेश्चंस किए हैं। यहाँ पर देखिए सेवन एक्स प्लस नाइन है, ऊपर सेवन एक्स नहीं ला सकते हम क्योंकि मल्टीप्लिकेशन कैसे करेंगे, टू से करेंगे थ्री से करेंगे तो नहीं आ रहा। तो तरीका यह है कि आप सीधा क्या करें, सेवन एक्स प्लस नाइन इसको आप टी मान लें। अब हमने टी मान लिया इसको, तो डी टी बाई अगर डी एक्स करेंगे दोनों साइड, तो d t by d x मैं इसको इधर ले आता हूँ, ये सेवन एक्स प्लस नाइन है, सेवन बचे। जहां भी आप डी एक्स लेंगे वहां आपको डी टी बाय सेवन रखना पड़ेगा, ठीक है। एक तो ये यूज करें। अब दूसरी चीज इसमें क्या आती है, दूसरी चीज आती है आपको थ्री एक्स प्लस फाइव को तब्दील करना है इस टर्म से। तो थ्री एक्स प्लस फाइव के लिए पहले तो हमें यहाँ से टी निकालना होगा, तो टी क्या होगा, देखिए टी एक्स निकालना होगा, एक्स क्या होगा, यहाँ जाएगा टी, तो टी माइनस नाइन और ये डिवाइडेड बाय सेवन, तो टी हो गया, एक्स हो गया t minus nine by seven. तो ये हम पहली चीज और ये हम दूसरी चीज ये यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो कैसे इस्तेमाल करेंगे देखिए, इंटीग्रेशन कर रहा हूं मैं, थ्री इंटू एक्स की जगह ले रहे हैं t minus nine by seven और ये हो जाएगा प्लस फाइव और डिवाइडेड बाय, क्योंकि ये अंडर रूट टी हो गया, और पूरा जो आएगा वो यहाँ पर डी टी बनेगा। ओके, अब ये इंटीग्रल है हमारा। अब बहुत ध्यान से देखिएगा, करने के तर, तौर तरीके अलग अलग होते हैं, मैं थोड़ा सा शॉर्ट में बताता हूँ आपको इसको, बहुत शॉर्ट में हम करते हैं। कैसे, पहले सबको अलग अलग कर लें। अब ये इंटीग्रेशन और dt मैं अभी नहीं लिख रहा हूं, लेकिन ध्यान रखिएगा हर एक टर्म के साथ इंटीग्रेशन और dt रहेगा। तो पहले टर्म पे आते हैं, यह हो गया थ्री बाय सेवन टी, मैंने थ्री टी मल्टीप्लाई किया, डिवाइडेड बाय सेवन हो गया और नीचे अंडर रूट टी है, ये पहला। अब आइए माइनस में, नाइन थ्री twenty seven divided by seven, यहाँ पर अंडर रूट टी हो गया, दूसरा टर्म। तीसरा टर्म है five by under root t, सब इंटीग्रेशन में है, सब dt। अब हम क्या करेंगे कि बहुत आसान हो जाएगा, हम अगर सेवन बाहर ले लें तो सेवन बाहर ले लेंगे, और जैसे ही हम सेवन बाहर लेंगे, क्योंकि ये देखिए जब हम इसको इसके साथ लिखेंगे तब हमारे पास ये सेवन आ गया, जब हमने ट्वेंटी सेवन बाय सेवन लिखा तो ये सेवन बाहर आ गया, और five by under root t, तो सेवन इसमें हमारा बाहर आना है, लेकिन साथ में ये dt को भी रिप्लेस करना होगा। dt कैसे रिप्लेस हुआ है, dt हुआ d d d x के जगह रखा ना हमने, तो dt बाय सेवन आया। बेसिकली ये dt बाय सेवन था। तो देखिए एक तो सेवन यहां से ले रहे हैं वन बाय सेवन, एक हम सेवन यहाँ से हटा दे रहे हैं, तो यहाँ सेवन हटाएंगे तो यहाँ सेवन सेवन लाना पड़ेगा, तो यहाँ सेवन आ गया, यानी कि वन बाय फोर्टी नाइन हम थोड़ी देर बाद अपने बैग से निकालेंगे। अभी बैग में रख दिया क्योंकि कॉम्प्लिकेशन हो जाएगा अगर हम यहाँ पर कंप्यूट करें। अब इसका इंटीग्रेशन करते हैं तो देखिए थ्री टी है ये, इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं टी बाय रूट टी का, ये आपका हो गया ट्वेंटी सेवन और इंटीग्रेशन होगा वन बाय रूट टी का। यहाँ पर है seven five thirty five, thirty five ले लीजिए यहाँ पर, और इंटीग्रेशन कर रहे हैं आप वन बाय रूट टी का। तो एक अच्छा काम ये रहेगा कि ये देखिए दोनों का integral one by root t one by root t है, तो बेटर यही रहेगा हम minus twenty seven thirty five को जोड़ दें, तो thirty five minus twenty seven कितना होता है जी, ये होता है पाँच आठ आठ, तो थ्री यहाँ पर आ जाएगा और प्लस में यहाँ पर आ जाएगा आठ। अब इंटीग्रेशन के अंदर क्या आएगा उसको ध्यान से देखिए, इंटीग्रेशन के अंदर क्या आएगा ध्यान से देखिए। ये पहला है टी बाय रूट टी, उसका मतलब ऊपर टी की पावर वन, नीचे का अंडर रूट टी का मतलब होता है t to the power half, ये ऊपर जाएगा t to the power minus half. तो इनको क्योंकि बेस सेम है पावर जुड़ जाएंगी, t to the power half आए, तो इसका मतलब ये t to the power half का इंटीग्रेशन यहाँ हो। नीचे देखिए ये वाला वन बाय रूट टी है, वन बाय रूट टी का मतलब ये होता है one by t to the power half और ये one by t to the power half ऊपर गया t to the power minus half, तो टी की पावर माइनस हाफ, ये इंटीग्रेशन हो गया। चलिए इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, t to the power three by two plus three by two, इसका क्या होगा eight t to the power minus half plus one one ही हो जाएगा, है ना, यहाँ पर, या ये हो गया minus half plus one, minus half plus one बनेगा ना क्योंकि वन बाय रूट टी है, और मैंने बताया वन बाय रूट टी का मतलब होता है टी की पावर हाफ माइनस हाफ ऊपर जा रहा है, माइनस हाफ प्लस वन यानी कि वन ही आ गया है ना, t to the power half यानी one divided by t to the power minus half plus one by minus half plus one, तो one minus minus half plus one, one minus half half ही होता है और ये भी हाफ होता है, तो ये टू ऊपर जाएगा, तो क्या बना फाइनल, ये हुआ three into two by three t to the power three by two plus eight, और ये हो गया t to the power one minus half half हो गया, और नीचे भी वन माइनस हाफ हाफ मतलब टू ऊपर जाएगा। अब इसको थोड़ा और इजी कर लेते हैं, पहले तो ये थ्री थ्री हटा देते हैं और यहाँ से टू बाहर ले लेते हैं, नहीं टू बाहर नहीं लेंगे। देखिए ये बना है two t to the power three by two, ये बना आपका eight into two t to the power three by two, ये बना ना, सॉरी वन बाई टू। हम क्या करेंगे इसमें two t to the power half common ले लेंगे, तो यहाँ बना two t to the power half common लिया तो one plus one by two half होता है, तो अगर हाफ कॉमन लिया तो यहाँ केवल आपका अंदर देखिए जब हमने यहाँ ले लिया तो यहाँ केवल टी बचा, अच्छा यहाँ से ले लिया तो एट बचा और ये तो हम ले ही चुके हैं, तो कितना आसान हो गया ये। अब आपको बस टी रिप्लेस कर देना है, तो टी क्या आएगा टू इंटू और बाहर वन बाय फोर्टी नाइन है, मैं यहाँ से बैग से निकाल रहा हूँ इसको, two divided by forty nine, t to the power half हो गया आपका seven x plus nine to the power half, और ये टी प्लस एट, टी क्या था अपना, टी शुरुआत में हमने जमाना था seven x plus nine plus seven x plus eight, seven seven x nine nine ये हो गया और ये एट है, क्योंकि अंदर जब आपने ये ले लिया बाहर, जब ये लिया तो ये आपका आया seven x plus nine plus eight, तो यहाँ लिख दे रहा हूँ ये एट है, तो यहाँ फाइनल क्या हो गया टू बाय फोर्टी नाइन ये हो गया, seven x plus nine to the power half हो गया, और ये सेवन एक्स प्लस सेवेंटी और प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। तो ये जो यहाँ से यहाँ तक है ये आपका फाइनल रिजल्ट। ऑलराइट, तो जो मैंने आपको बताया उस वो अप्रोच थोड़ी अलग थी। अगर कोई और अपनी तरफ से करता है तो देखिएगा ये बिल्कुल एक डिफरेंट अप्रोच है, लेकिन जो भी आप जैसा भी करेंगे आप, आपका उत्तर जो है वो समान ही आएगा, स्टेप्स अलग अलग हो सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन तो काफी आसान लग रहा होगा अगर आपने पिछले छह क्वेश्चंस फॉलो कर लिए हैं। X प्लस फोर है, नीचे ऊपर x प्लस फोर चाहिए तो सीधा आप लीजिए x plus four minus four ऊपर आ गया, नीचे आपका under root x plus four है ही। हमें इंटीग्रेशन करना है इसका और किसके रिस्पेक्ट में करना है dx। ध्यान रहे अब इंटीग्रेशन ये सब साइन डी इंटीग्रेशन और dx का मैं ओमिट कर सकता हूं, तो फटाफट इसको किया जाए। पहले तो आप देखिए इसको ऐसे लिख सकते हैं integration of x plus four by under root x plus four और ये हो जाएगा minus four integration of one by under root x plus four. यहाँ डी एक्स है, यहाँ डी एक्स है। अब इनको अलग अलग डील करेंगे। इसको मान लीजिए ये I one है, इसको आई टू है। तो I one क्या होगा देखिए इसमें जो under root under root x plus four है तो एक्स प्लस फोर को हम ये पहले वाले में कह रहा हूं मैं, वैसे तो ये टीवी मानने की जरूरत नहीं है, इसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, पहला वाला कर रहा हूँ। Integration of x plus four under root x, under root का मतलब होता है जो भी पावर, जैसे ये है तो इसका मतलब होता है एक्स की पावर हाफ, तो इसका मतलब क्या हुआ under root x plus four का मतलब हुआ एक्स प्लस फोर की पावर हाफ, और ये जब ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा x to the power four to the power minus half. यहाँ तक ठीक है, ये ऊपर गया ना, और यहाँ पर आपका है x plus four to the power one, ये वन माइनस हाफ क्या होता है हाफ ही होता है, तो x प्लस फोर की पावर हाफ। इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, सब जगह आपका dx dx चल रहा है, ध्यान रखिएगा। ये होगा x plus four to the power three by two divided by three by two जो कि टू बाई थ्री बन जाए। ये पहला पहला टर्म आ गया, दूसरे टर्म पे आता माइनस फोर बाद में डील करेंगे, पहले ये देखिए इसका मतलब one by under root x plus four का मतलब क्या है, यही है x plus four to the power half, और उसका इंटीग्रेशन क्या होगा एक्स आई टू बना बता रहा हूँ, ये होगा एक्स टू पावर, क्योंकि माइनस हाफ ऊपर गया है तो minus half plus one by minus half plus one. यहाँ पर तो आपने माइनस हाफ जब ऊपर ले गए तो वन के साथ हाफ, वन के साथ जब हाफ जुड़ा माइनस हाफ घटा तो हाफ आया, लेकिन यहाँ माइनस हाफ है, थोड़ा ये अंतर देखिएगा, यहाँ हाफ है या माइनस हाफ, तो एक्स की पावर माइनस हाफ हो गया, एक्स की पावर हाफ, नीचे भी आपका हाफ हो गया, तो ये बना two x to the power half. अब कंबाइन कर लेते हैं इसको, तो फाइनल क्या है आपका टू बाई थ्री, ये इसके साथ हो गया x plus four to the power three by two, और ये हो गया माइनस फोर, अब ये लिख देते हैं into two x plus x, x नहीं है एक्स प्लस, यहाँ सब जगह एक्स प्लस फोर कर, हाँ ये फोर पहले था, टू ऊपर गया, x plus four to the power half. अब हम क्या करेंगे देखिए, इससे टू, ये यहाँ तो आपका टू हटा दीजिए, तो ये टू बाई थ्री कॉमन ले लीजिए, बहुत आसान हो जाएगा। टू बाई थ्री हमने कॉमन ले लिया, और क्या लेंगे x plus four to the power half ले लेते, x plus four to the power half, तो टू बाई थ्री लिया, x plus four to the power half यहाँ से ले लिया और टू भी ले लिया, तो यहाँ पर तो केवल माइनस वन बचा। यहाँ से टू बाई थ्री ऑलरेडी ले चुके हैं हम। अच्छा टू बाई थ्री हमने लिया ना, तो थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा, अभी बताता हूँ कैसे। X plus four to the power three by two है, इससे हमने हाफ ले लिया, तो हाफ प्लस वन ही तो थ्री बाई टू होता है, तो यहाँ केवल एक्स प्लस फोर बचा है ना। लेकिन मैंने जैसे बताया आपको कि यहाँ से क्यों थ्री लिया है, तो यहाँ हमको थ्री और यहाँ पर लाना पड़ेगा इसको, है। तो ये x प्लस फोर और माइनस टू बाई थ्री आगे आ गया। यहाँ पर फोर ऑलरेडी था, ये हाफ जो है ये टू के साथ गया, टू फोर ज़ा एट था, इससे हमने टू बाहर ले लिया तो बचा फोर, और यहाँ से थ्री लिया तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व तो ये minus twelve, four minus twelve, ठीक है। तो x plus four minus twelve यानी कि हुआ x माइनस, क्योंकि ये माइनस बड़ा है तो x माइनस एट हो, तो ये x माइनस एट है, यहाँ पर x प्लस फोर अंडर रूट है तो इसको रूट कर देता हूँ और टू बाई थ्री आ गया। तो ये जो मैंने लिखा है मैं यहाँ फिर से लिख देता हूँ आंसर इसका, इसका आया है टू बाई थ्री और under root x plus four और अंदर आया है x माइनस एट बाहर, मतलब इसको यहाँ भी लिख सकते हैं प्लस कॉन्स्टेंट। ये आपका पूरा आंसर है। ध्यान रहे यहाँ पर आपको d x d x d x इसी जगह नहीं, ये इंटीग्रेशन जो हमने किया यहाँ पर सब जगह डी एक्स और इंटीग्रेशन जरूर लिखना है, है ना। ये तो शॉर्ट में मैंने बताया आपको। तो ये जैसे मैंने बताया बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, इसलिए आप देख भी रहे हैं कि इसका सोल्यूशन बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है और कोई इसका तरीका और बनता नहीं। टू माइनस थ्री एक्स और वन प्लस थ्री एक्स, तो आपके पास कोई तरीका हो तो आप कर सकते हैं, क्योंकि ये डायरेक्ट आपको दिख ही रहा है। But one two minus three x को आप आराम से वेरिएट कर सकते हो, लेकिन इतनी मेहनत करने से अच्छा बेटर ये होगा कि आप सीधा इसको t मान लें। तो हम इसको t मानते हैं, t हो गया आपका वन प्लस थ्री एक्स, तो d t by d x हो गया आपका वन प्लस थ्री एक्स का डिफ्रेंसिएशन आपने किया तो केवल थ्री आया। तो जहां जहां डी एक्स आपका होगा वहां आप d t by three replace कर देंगे, पहली चीज तो ये होगी। दूसरा यह है कि आपको x चाहिए होगा, तो यहाँ से x निकालेंगे तो क्या बनेगा, t बराबर वन प्लस थ्री एक्स से हम x निकाल रहे हैं, तो थ्री एक्स हो गया आपका t माइनस वन और x हो गया आपका t minus one by three, ये हो गया। अच्छा यहाँ यहाँ पर रख दीजिए integration two minus three into x की जगह मैं लिख रहा हूँ t minus one by three, two minus three into t minus one by three, और नीचे आपका क्या हैगा, क्योंकि आपने t माना है तो अंडर रूट टी हो, और dx की जगह क्या लिखना है, dt by three. अब देखिए ये तो कैंसिल हो गया, तो ऊपर क्या आया two minus t minus one, यानी कि टू माइनस टी और प्लस वन, तो ऊपर बड़े आसानी से हमारा थ्री माइनस टी आ चुका, तो ये हो गया three minus t by under root t, और ये डी टी बाई थ्री है। तो मैंने आपसे कहा था ये बाद में डील करेंगे, वन बाई थ्री मैंने अपने ये वन बाई थ्री दिख रहा है बाहर ले लिया अगर, तो ये बैग में डाल दिया आपने, वन बाई थ्री बाद में लिया। अब इसका इंटीग्रेशन करना है तो अलग अलग कर लेते हैं, three by under root t d t अलग से होगा, minus t by under root t ये हम अलग से करें डी टी, तो ये हो गया थ्री, ये टी अंडर रूट टी का मतलब होता है t to the power half, ऊपर गया तो t to the power minus half, इसका इंटीग्रेशन करें माइनस, ये हो गया टी की पावर वन, ये हो गया t to the power minus half, तो वन माइनस हाफ हो गया half, t to the power half का इंटीग्रेशन करेंगे जैसे अभी अभी हमने पिछले क्वेश्चन में किया। तो ये हो गया three t to the power minus half plus one divide by minus half plus one, यहाँ होगा t to the power half plus one divide by half plus one, तो ये होगा three t to the power half और नीचे हाफ होगा तो ऊपर टू आ जाएगा माइनस, ये थ्री बाई टू होगा तो टू बाई थ्री यहाँ आ जाएगा, और t to the power three by. अब चाहे तो इससे आप t to the power three t to the power half common ले लें, और कुछ अगर कॉमन लेना चाहे तो वो भी ले सकते हैं। टू बाई थ्री कॉमन ले लेता हूँ यहाँ से, टू बाई थ्री ज़रा आसान लग रहा है, तो टू बाई थ्री यहाँ से लेते ही जैसे हम टू बाई थ्री लेंगे तो यहाँ पर आपको थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करना पड़ता है ना, तो इससे क्या बनेगा, अभी देखिए मैं यहाँ पर वन बाई थ्री ऑलरेडी यहाँ से ले लिया, टू बाई थ्री यहाँ से ले लिया हमने, जैसे टू बाई थ्री लिया तो ये तो हट गया, और यहाँ पर हमको अगर टू बाई थ्री हम यहाँ से ले रहे हैं तो थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू टू गया, ये हो गया nine t to the power, अच्छा t to the power half भी ले लिया कॉमन, तो नाइन बचा यहाँ पर माइनस, अच्छा t to the power half ले लिया तो हाफ हाफ प्लस वन ही तो थ्री बाई टू होता है, तो यहाँ पर आपका केवल टी बचा। तो फाइनल क्या आ गया यहाँ पर देखिए, एक तो ये टू बाई नाइन आ गया, ये t to the power half था, इसका मतलब हो गया वन प्लस थ्री एक्स की पावर, बेसिकली टी तो ये रिप्लेस करेंगे ना, इसका इसकी पावर हाफ का मतलब क्या है, रूट ही है ये, तो two by nine under root one plus three x आ गया। अब नाइन माइनस टी यानी कि nine minus one minus one plus three x, तो नाइन माइनस वन और माइनस थ्री एक्स यानी कि एट माइनस थ्री एक्स, ऊपर आ गया आपका यहाँ पर एट माइनस थ्री एक्स और साथ में आप कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। तो ये आसान हो गया ना। तो इसके अलग अलग अप्रोच है, मैं इसको दूसरा अप्रोच भी आपको दिखाता हूँ, और लेकिन उत्तर यही आने वाला। तो ये इसका तरीका है, बड़ा आसान है ये, अगर आप पिछले क्वेश्चन कर चुके हैं, क्योंकि इससे और आप टिपिकल क्वेश्चन आप पहले निपटा चुके हैं, इसलिए बोल रहा हूँ। अच्छा, अब नेक्स्ट वाले पे आ गए। जब ये ऊपर होता है तब थोड़ा थोड़ी सी आसानी हमें हो जाती है, क्योंकि टू एक्स माइनस वन यहाँ पर है, हम t को टू एक्स माइनस वन लेने वाले हैं, और लेट वगैरह पुटिंग ये सब मैं आपको दिखाऊंगा, वो आपको खुद लिखना है। यहाँ पर केवल कॉन्सेप्ट समझिए, t equals to two x minus one, और ये होगा d t by d x करेंगे इसको तो यहाँ पर टू बचेगा, तो डी एक्स हो गया आपका डी टी बाई, हम ये एक रिप्लेस करेंगे पहला, ये वन होगा। अब x को t के टर्म्स में लिखना है तो t प्लस वन बराबर टू एक्स और x हो गया आपका t plus one by two, यहाँ से ये भी, तो x जहां जहां होगा वहां t plus one by two replace करेंगे। तो आ जाइए यहाँ पर, इस जगह पर हो गया five into t plus one by two, एक ही हो गया, और प्लस थ्री ये एक टर्म है, और अंडर रूट में क्या आ गया आपका, यहाँ पे टी माना अंडर रूट टी हो गया, और डी टी के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है इसको, ये आपका आई हो गया, इसको इंटीग्रेट। तो अलग अलग टर्म लेके कर लेते हैं, एक एक करके कर लेते हैं। चलिए पहला हो गया, अलग अलग लिख रहा हूँ, इंटीग्रेशन और dt को अब मैं ओमिट करूँ तो फाइव टी और टू नीचे है तो फाइव टी बाई टू पहला हो गया, plus five by two plus three, तो t plus one by two अगर फाइव मल्टीप्लाई करते हैं इसमें तो क्या आता है, five t by two plus five by two, ये तो आ गया, और थ्री अंडर रूट टी है इसमें, ये तीस, तीसरा टर्म जो है, नहीं प्लस थ्री अलग है, देखिए plus five t by two plus five by two plus three और अंडर रूट टी और भी है, ये पूरा एक टर्म है अंडर रूट टी यहाँ, तो हम मल्टीप्लाई करेंगे हम, तो five into t into under root t by two plus five by two into under root t plus three under root, तो ये दो जोड़ सकते हैं हम, ये वाला ये वाला टर्म्स दोनों जोड़ सकते हैं हम। तो five by two plus three कर लीजिए, क्या है आपका five plus six by two यानी कि इलेवन बाई टू, तो ये हो गया eleven by two under root t और ये आपका हो गया five by two t root. अब क्योंकि इंटीग्रेशन मैंने ओमिट किया है, आपको बता दूं ये सब इंटीग्रेशन के अंदर ही चल रहा है। टी रूट टी का क्या होगा, टी यहाँ वन है और रूट टी मतलब t to the power half, इसका मतलब t to the power three by t to the power three by two का इंटीग्रेशन है एक्चुअली, तो t to the power three by two का integration one one plus half यानी कि थ्री बाई टू का इंटीग्रेशन क्या होगा, three by two plus one by three by two plus one, तो t to the power five by two और ये नीचे फाइव बाई टू, तो ये ऊपर जाएगा तो टू बाई फाइव बनेगा, तो टू बाई फाइव, ये फाइव बाई टू ऑलरेडी था और ये हो गया आपका t to the power five by two plus eleven by two है यहाँ पर, मैंने भी बताया ये कहाँ से आया था इलेवन बाई टू, और अंडर रूट टी क्या हो गया, अंडर रूट टी होगा टी की पावर हाफ और इसका होगा t to the power half plus one by half plus one, तो टी टू द पावर आपका थ्री बाई टू और नीचे थ्री बाई टू है ऊपर टू बाई थ्री, तो ये कैंसिल हो गया आपका, यहाँ पर t to the power five by two है, यहाँ से टू कैंसिल हो गया। अब इन दोनों से आप क्या कॉमन ले सकते हैं, आप चाहे तो इनसे थ्री कॉमन ले, तो वन बाय थ्री कॉमन ले लिया पहले, और वन बाय थ्री कॉमन लेके ले, लेकर हम थ्री बाई टू भी कॉमन ले सकते हैं, t to the power three by two. तो अंदर क्या बचा, अब जानते हैं आप three by two plus one ही आपका फाइव बाई टू होता है, जैसे ही इसे थ्री बाई टू निकालेंगे केवल टी बच जाएगा, यहाँ तक क्लियर है। प्लस अब देखिए आपने थ्री यहाँ से ले लिया, तो यहाँ जैसे ही आपने यहाँ से थ्री लिया, इस इससे थ्री लिया तो थ्री से आपको इसको मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी थ्री है और क्योंकि इलेवन यहाँ पर ऑलरेडी दिख ही रहा है आपको, और क्योंकि टी की पावर थ्री बाई टू आप ले चुके हैं बाहर। अब आ जाइए यहाँ, तो थ्री टी प्लस इलेवन आया, तो थ्री टी, टी है आपका two x minus one plus eleven, देखिए थ्री टू सिक्स एक्स और माइनस थ्री प्लस इलेवन, तो six x eleven minus three कितना हो गया, ये आपका आठ हो रहा है ना, माइनस आठ, ये तो बन रहा है ग्यारह माइनस थ्री हो गया आठ, तो सिक्स एक्स माइनस एट हो, तो ये हो जाएगा t to power three by two यानी कि टू एक्स माइनस वन की पावर, ये अच्छा ये माइनस प्लस में टू एक्स माइनस की पावर थ्री बाई टू और अंदर आया आपका six x plus four, six x plus eight है, तो इससे टू बार ले लीजिए चाहे तो, तो थ्री एक्स प्लस फोर आ गया, three x plus four, two बाहर ले लिया, टू बाई थ्री, ये इसका उत्तर हो जाएगा। कहीं से टू का कोई कैंसिलेशन मुझे लग रहा है बनेगा, लेकिन आप देखेंगे कि हम उस हद तक पहुंच गए टू जो आंसर के करीब है, यानी टू एक्स माइनस वन, कहीं ना कहीं इसमें इंटीग्रेशन करने पर इलेवन बाय टू हम ऊपर टू ले गए थे, टू टू कैंसिल हो गया था और प्लस इलेवन, तो ये मैं आपको पहले इसका एक्चुअल दिखा देता हूँ किस तरीके से ये हुआ। तो बिल्कुल सेम यही तरीका हम अपनाएंगे, कहीं एक टू मैंने मिस किया है वो मुझे लग रहा है, लेकिन ये टर्म ये टर्म ये टर्म आ गया है, मुझे एक टू का एक संशय है इसमें, आ, लेकिन आप ज़रूर इसको पकड़ लेंगे और देख लेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन है, इसको आ, करने से पहले आपको इसको रैशनलाइज ज़रूर करना पड़ेगा। रैशनलाइज का मतलब ये है कि जो भी नीचे टर्म होता है उसका प्लस साइन से मल्टीप्लाई करते थे ऊपर नीचे। जैसे आपका ये है x by under root x plus a minus under root x plus b, ऊपर नीचे आप under root x plus a plus under root x plus b से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, root x plus a minus under root x plus b से। तो क्या होगा, ये देखिए ये है a minus b a plus b, तो a minus b into a plus b ये सीधा आपका a square minus b square देता है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि यहाँ रूट है, रूट से आसान हो जाएगा। यहाँ पर होएगा x, मैं इंटीग्रेशन dx अभी नहीं लिख रहा हूँ, अंदर वाले टर्म को पहले रिजॉल्व कर रहा हूँ। तो x into under root x plus a plus under root x plus b, ये हो गया। नीचे आपका आ गया a square minus b square, यानी कि x प्लस ए का होल स्क्वायर बेसिकली रूट में था, इसका whole square minus x plus b का होल स्क्वायर, लेकिन ये रूट में था तो इसके स्क्वायर हट जाएंगे रूट के साथ, ये काट दीजिए, ये काट दीजिए, x plus a minus x minus b, ये कैंसिल हो गया, a माइनस बी। तो ये जो a माइनस बी नीचे आया है ना, इसको मैं बाद में डील करूंगा, लास्ट में डील करूंगा। हमको ऊपर वाले का इंटीग्रेशन करना है, तो मैं यहाँ उठा के इसको एक ब्लॉक में रख देता हूँ, हम लास्ट में इसको उठा लेंगे। अब आ जाइए आप इंटीग्रेशन पे। अब यहाँ पर इंटीग्रेशन हो रहा है ये dx के टर्म्स में, तो इंटीग्रेशन एक ये टर्म का होगा, एक ये टर्म का होगा। पहले x को इससे मल्टीप्लाई करिए, फिर x को इससे मल्टीप्लाई करिए, तो x under root x plus a एक इंटीग्रेशन हो गया आपका, और प्लस एक इंटीग्रेशन हो गया x into under root x plus b का। अब आप इसको ध्यान से देखिए, ये आसान अगर आपको करना है या फिर x प्लस ए को कुछ मान के करना है, दोनों का एक ही तरीके से होगा, ये ध्यान रखिए। मैं एक आपको करके दिखा, ये जैसे i हम इसको ले, इसको I1 मान लीजिए, इसको I2 मान लीजिए, तो I1 क्या बनेगा, ये x under root x plus a। तो रिप्लेस रिप्लेस करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए x प्लस a माइनस ए लिख सकते हैं इसको, यहाँ पर x प्लस ए लिख रहा है ना, इस x को हम लिख सकते हैं x plus a minus a, और under root x plus a चल ही रहा है, तो ये इसको लिख सकते हैं x plus a into minus a, तो ऐसे लिख सकते हैं इसको। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, x plus a into under root x plus a और minus a into under root x plus a। अब इसका इसका मतलब ये हुआ, ये वाले पहले वाले टर्म का, यह है x plus a to the power one under root x plus a का मतलब हुआ x plus a to the power half, यानी x plus a to the power three by two बन रहा है। तो आपका इंटीग्रेशन यहाँ पर क्या हो रहा है, x plus a to the power three by two, और यहाँ पर क्या हो रहा है, ये तो कांस्टेंट है, ये है x plus a to the power half, लेकिन अभी ये सब इंटीग्रेशन के अंदर है, इसका इंटीग्रेशन हो रहा है। इसका इंटीग्रेशन क्या बनेगा, x plus a to the power three by two plus one, और थ्री बाई टू प्लस वन आप जानते हैं क्या होता है, फाइव बाई टू। तो x plus a to the power five by two, ये इसका इंटीग्रेशन आसानी से हो गया। और फिर उसका x प्लस ए का डिफ्रेंसिएशन करके नीचे लिखना होता है, तो x प्लस ए का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या आएगा, ये केवल आपका वन आएगा, तो नीचे कुछ नहीं आएगा, मतलब वन एक्चुअली हम लिख रहे हैं लेकिन उसका फर्क नहीं पड़ेगा इसलिए लिख नहीं रहे। माइनस ए, ये क्या हो गया, x plus a to the power half का इंटीग्रेशन क्या होता है, half plus one divided by जो भी टर्म है, जैसे x है तो हाफ प्लस वन नीचे है, तो x to the x plus a to the power three by two, और नीचे आपका हाफ है तो ऊपर जैसे यहाँ आपका थ्री बाई टू था उसका फाइव बाई टू बना तो फाइव बाई टू नीचे भी आया ना। इसी तरीके से यहाँ पर भी आपका x की power half plus one, half plus one three by two, तो नीचे भी थ्री बाई टू आया। तो फाइनल क्या बना, ये ये हो गया two by five x plus a to the power five by two, और यहाँ क्या आया माइनस ए, ये टू बाई थ्री ऊपर गया, minus a two by three a x plus a to the power three by two, right. अब ये पूरा का पूरा टर्म बनेगा, कैसे बनेगा बहुत ध्यान से देखिए। ये मैंने एक लिया है, ये वाला टर्म एक है, आपको सारे टर्म लिखने हैं इसमें। ये टू बाय फाइव है, ये माइनस टू बाई थ्री है। अब इसी के साथ ये पूरा लिख रहा हूं मैं, यहां पर आया टू, अच्छा ए माइनस बी ऑलरेडी बाहर हम ले चुके हैं, फाइनल आंसर लिख रहा हूं इसमें। देखिए सबसे पहले आया आपका one by a minus b, इसमें तो कोई शंका नहीं है आपको, ये बाहर ले लिया था। अब देखिए यहां आया two by five x plus a to the power five by two minus two by three a x plus a to the power three by two, यहां तक ठीक है। अब अगला इसका अगला इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं हम, और इसका इंटीग्रेशन इसका इंटीग्रेशन बिल्कुल सेम है, बस ए को बी से रिप्लेस कर देना आपको, इसको करने की जरूरत नहीं है आपको, क्योंकि जो टर्म ये है इसमें केवल ए, इसमें और इसमें ए और बी का ही तो अंतर है। तो फाइनल क्या आएगा, जो इस, इसका इंटीग्रेशन बनेगा वहां पर ए की जगह बी लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा two by five x plus b to the power five by two minus two by three b, जहां एक्स है वहां बी लिख दिया, b x plus b to the power three by two, और ये पूरा अंदर ले लिया, बाहर जो है one by a minus b रह जाएगा। ये जो आपने चीज देखी है पूरी वही आंसर है। अब इसको मैं आपको बिल्कुल साफ सुथरे तरीके से दिखा देता हूँ ये कैसे आने वाला। तो जो जो मैंने आपको बताया अभी, पहले रैशनलाइज करेंगे, one by a minus b बाहर ले लेंगे, ये दोनों का इंटीग्रेशन बिल्कुल सेम है। आपको ये करना है तो करिए, ये करना वैसे पड़ेगा आपको, मैंने आपको केवल एक एनालॉजी से समझा दिया कि देखिए जब x plus x into under root x plus a का जो भी इंटीग्रेशन आएगा सेम इसका आएगा, बट ए की जगह बी रिप्लेस करके यहाँ लिख, और फाइनल आंसर आपका ये, ये फाइनल रिजल्ट। हाँ, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन जरूर लगाना ना भूलिए। तो ये हमारी एक्सरसाइज अब यहाँ पर खत्म होती है 19.5। अगली एक्सरसाइज होगी 19.6, उसके लिए इंतजार कीजिए। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी।